दोस्तों आपका एक बार फिर से बहुत बहुत सुवागत है हिंदी मास्टर जी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि परदान मंतरी फसल विमा योजनाद 2021 की इस खरीब फसल जो की अपरू हो चुका है हम आपको परो जान वीडियो में बताने जा रहा हिए कि आप उसकी लिश्ट कैसे डाउनलोड कर लिए पूरी जान कर आपको इस वीडियो में अलजफ सबसे पहले आप अपने मुबाइल में Google Chrome Browser को उपन कर लीजिए या फिल Laptop Desktop जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसमें Google Browser को उपन करिए यहां से Chrome Browser को यहां पर आपको सर्च करना होगा PMFBY PMFBY परदान मंतरी फसल विमा योजना आप देख सकते हैं यहां पर crop insurance की official website है government की official website यहां पर देख सकते हैं परदान मंतरी फसल विमा योजना इस website का इंटरफेस आपको देखिए कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा यहां पर आपको थोड़ा सो लोड कर लेना है दोस्तो website का इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा आप यहां पर देख सकते हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर देखिए CSC इस तरह से login पर आपको क्लिक करना है CSC login पर तो फ्रेंड्स आपके सामने देखिए यहां पर कुछ इस तरह से page निकल कर आएगा सबसे पहले आपको यहां से आपको जो भी स्टेट है वो स्टेट को यहां से आपको चूज कर लेना है खरीब फसल परदानमंतरी फसल विमायोजना खरीब 2021 यहां से submit वाले बटन पर क्लिक करना है यहां से आपको application के उपर जाना है और यहां से approved application पर आपको क्लिक कर देना है अपके सामने परदानमंतरी फिक विमायोजना जिन लोगों न अपलाई किया था उन सभी की यहां पर लिष्ट निकल कर आ जाएगी और यहां पर इन्हें 101 परसंट यहां पर फिक विमा का लाब मिलने वाला है दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं उन्होंने कितना शेत्र का भरा हुआ है वो पूरी जानकरी आपको यहां से देखने को मिल जाएगी अगर आप यहां से उसकी रिसीब डाउनलोड करना चाहते है तो दोस्तों आपको सिंपली जिसकी भी आपको रिसीब चाहिए उस पर इस तर प्रिक करेंगे आप यहां पर देख a टनलोड के सांबने हो जाइगी अब आप इसकी यहां पर प्रिंट आफ निकाल सकते है तो इस चेक किर लिजिए और यहाँ पर आगर आपको उसे दोबारा रिवार्टेट अप्लिकेशन में आपको फर्म नदर आ रहा है तो simply आपको रिवार्टेट अप्लिकेशन में से अपना फर्म को दोबारा डाकुमेंट अपलोड करकर उसकी जो तुरूटी आई हुए उसे किलियर कर देना है तो दोस्तो इस तरह से आपको अप्लिकेशन लिस्ट को डाउनलोड करकर अपने पास रख लेना है तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक करें पिक विमा से रिलेटेड अगर आपके कोई सवाल है तो उस अगर जाद इस वीडियो को शेयर करें है